तो होगति आप सब्सक्राइब करने का कि कितने कुशन आपके सही है और कितने कुशन गलत है चले दोगस तो आज की उड़ा श्टार्ट करते हैं इससे बड़े चाहूंगा जितने भी दूस चैनल पर नए है या फिर पहले वर विजिट करने तो जल्दी से चैनल को सब्सक्र कि जतने भी लेटिस्ट नोटिफिकेशन के अप्डेट हो आप लोगों मिलते रहें चले तो सब अपना पेपर देखते हैं और आज कौन-कौन से कुशन आयते और उनका क्या-का अंसर होगा करते हैं इससे पहले देखिए दोस्तों पिछली वरी वीडियो में गाईस मेरा क आम इतना है कि आप लोगोंने इनके करेक्ट अंसर क्या हो सकते हैं पॉसिबिलिटिस ठीक है पर आप मान के चले जो भी में बता दूं उसमें से 27-28 कोशन डैफिनेटली एकदम शौरीटी की साथ सही होंगे फिर भी कुछ कोशन के आंसर देखिए किसी बुक में कोश होता ह प्लीज और एक दम अच्छे तरीकी से कोई भी अफ़द्र बाशा का पर्यूग ना करें अच्छे सापको लगता है कि हां सरी कोशन गला है तो आप मुझे लिख दें सर्फ इस कोशन गांसर यह हो सकता है यहां पर यह लिखा हुआ है और मैं सो चेक करके आपको कंफर्म कर लें उसमें आपका 1140W का लोड चनेक्टेड है अब इंडियन उलेक्रिशिटी रूल के आकूर कि उसमें किते सब्सर्कुट अब देखिए एक सब्सर्कुट का आपको लोड धेना है अर्ट सो लोड दे सकते हैं यानरे कि अब यह 1140 हो गया यानरे कि एक तो 800 का हो गया और यह मुविंग कोईल है मुविंग आरेन का कोशन नमबर बी करेक्ट अंसर होगा तो चलिए अगला कोशन है कोशन नमबर थर्ड मोस्ट वाइड़ी यूस इंसुलेशन यानि घरों में जो हम लोग केबल करते हैं उसमें सबस्यादा कौन सा इंसुलेशन तो आप सब को पताए अगला कोशन देखें कंटिंजेंसी चार्जेस देखें यह होता है अर्थिंग प्लेट के लिए सबसे सही आकार देखें जो तीसरा साइज होता है न वो उसकी चौड़ाई होगा है मोटा कितना है तो कभी बी सेंटिमेटर में मोटा नहीं हो गया 30 cm सब्सें लास्ट वह एंएं तो आप 30 किता हो गया का रही यह पंदर होगाई लाइज अछाशन नमरश देखें एक कशान नमर्श देखिए कारेशाला में इस्थापित किया जाना है मोटर की दक्षता 85 प्रसेंट तदा पाउर्टर पॉइंट डेट है तो मोटर की फुल लोड करन यानि की आई येल फुल लोड करन का मान किता हो जाएगा काई जो आपका दस एच्पी है तो दस एच्पी हो 735.5 से मल्टिप्लाई 746 से करना यहां पर देखे इसने बिटेश थमल से कर गए तो 746 से मल्टिप्लाई करोगे आप लोग इसके बाद क्या आएगा नीचे अंडरूर 3 इंटू 415 415 के बाद आएगा आपका एफिशेंसी 0.85 है और पावर एक्टर पॉइंट डेट है आप यह सॉल करेंगे तो आपका करेक्ट आंसर आजएगा 15.26 तो question number 6 का right answer हो जाएगा guys C question number 6 का जो है आपका right answer है option number C clear है? चलिए अगला option देखते है question number 7 minimum size of earth continuity conductor should be earth की continuity के लिए minimum square gauge का जो wire होता है वो guys 14 square gauge होता है यहां देखेंगे 14 square gauge book में से आपका answer और internet दोनों पैसे confirm करा हुआ है तो इसके बारे में आपको कई लोग गलत बदाएंगे बढ़्धान देखना 14 square gauge एक दोन correct answer है अगला question है question number 8 earth resistance किस पर निर्भड करता है? देगे earth resistance मिर्दा की दशापर यान की मिट्टी कैसी है मिट्टी के इंदर monster कितना है और मिट्टी का temperature कितना है minimum आप मिली एंपियर है ना guys 4-5 मिली एंपियर या 20 मिली एंपियर तक maximum हम लोग मान सकते हैं बहुत वो भी हद मार के अब यहाँ पर देखे सारा 9 एंपियर और 90 एंपियर ही तो दोनों ही गलत हो गए 9 और 90 तो इसमें तो आदमी मरी जाएगा 90 मिली एंपियर 9 मिली एंपियर सबसे कम क्या है नो इसलिए राइट आंसर होजाएगा आपका question number 9 का यह question number 10 देखे यह क्या रहा है service line जो आपकी service line होती है वो किन दो के बीच संबंद है तो guys service line देखे जो आपका distribution pole है उससे सीधे आपके energy meter पर आती है उसे हम लोग कहेंगे service main तो distribution pole से जो energy meter तक आती है यहां देखिए यह distribution pole से कहा रही है consumer के main distribution board तक सीधे board तक नहीं जाती service main कभी ध्यान देखेंगे distribution board के बास सब circuit आता है तो वो घर के wiring कहलाती है यहां transformer यह भी गलत तो आपका correct answer होगे option number 1 question number 10 का question number 11 देखते हैं MCB का पूरा नाम जो की guys बहुत हीज़ी है miniature circuit breaker 11 का होगया B question number 13 यदि question number 13 क्या कहता है 12 sorry यदि एक छोटी colony का average load मान लीजे 20 किलोवाट है अधिकता मांग 40 किलोवाट है तो इसका load factor कितना होगा अब देखिए इसने क्या बोले load factor तो guys load factor का formula क्या होता है maximum demand sorry जो आपकी average demand ठीक है average demand upon maximum demand याने कि maximum demand या फिर आप कह सकते peak ठीक है तो maximum demand कि किती है 40 और peak demand किती है sorry एक सब्सक्राइब किया कुछ हाँ maximum sorry यहां पर क्या आता है आपका average demand पहले हाँ आपने सब्सक्राइबरेज दिमांड माहा थोड़ा घसेड़ पसाड़ हो गया average demand upon peak demand तो average demand है आपकी 20 और peak demand है 40 तो 20 को 40 में बाग करोगी तो एक बटा दो जाने की 0.5 तो option number आपका B correct हो जाएगा देखिए option number B आपका correct हो जाता है तो question number 12 का option number B correct है चेक कर लिजेगा confirm है अगर फिर भी आपको लगता है तो बता दीजेगा question number 3 guys देखिए question number 3 कहता है कि statement for analysis of tender is called तो guys इस question का answer मुझे confirm नहीं मालूम तो मैं चाता हूं कि question का answer आप लोग देखिर भी जो मेरा दिमां कहता है जो मुझे लगता है वो लगता है C और इसका मैं confirm बिलकुल भी नहीं हूं तो आप लोग मुझे बता है अगर आप लोगों को पता है तो आप मुझे कमेंट करके जुरूर बता है अगला question है कि निम्द में से इस्टे जो सैट आता है इस्टे सैट में क्या चीज नहीं होती देखिए वो होता है थिंबल होता है एंकर पले उड़ती है बट डिसक इंसुलेट इंसुलेटर बिल्कुल अलग होता है यह एक इंसुलेटर का टाइप है अगला question है most popular type of electrical service line nowadays अब यह कह रहा है कि nowadays सबसे popular service line कौन सी है अभी तक हमारे घरों के बार तो भी यह overhead है बट अब underground चल रही है ठीके पूरी जगे पर काफी अभी तो मैं कहूं 10% एरिया भी ऐसा न अलग सा लग रहा है मुझे तो आप लोगों को अगर कहीं किता में देखी अलग लग जगे पर कहीं किता में लेखाए overhead कहीं लेखाए underground बट सी ऑप्षन भी करेक्ट हो सकता है इसलिए मैंने सी ऑप्षन आपर टिक किया अगला question है निम्द में से कौन सी सुरक्षा युक्त से बचा जा सके तो राइट सर् हो जाएगा हुर्ण गैप कि किसी स्टोर की नियंतरन अधिकारी से स्सामान निर्गमन करने के प्रपत्र काने अग पत्र कोश्ण नमर् 7 राइट आंसर हो गया, C, कोश्ण नमर् 18, भारती हैं विदूत नियमा नुसार, किसी भी पावर सर्केट में में मैक्सिमum कितने वाट आप यूज़ कर सकते हैं, तो पावर सर्केट में मैंने आपो बताया था, तीन हज्जार वाट तक आप एक पावर स तो जिस बच्चे ने जरूर इसका सही करके आया हुआ अभी तो इसमें कही नम आये निए जैवरा पैंथर टेरंटुला यह सारे नाम है जो की कंड़क्टर के नाम रखे गए है जानवरों के नाम पर तो यह इसका राइटांस रोगा एक कंफर्म कोशन नमर 19 में कोई भी संशन नहीं है विदाव डाउट कोशन नमर 19 का ओप्शन एक करेक्ट है अब करते हैं हम लोग कोशन नमर 20 चले 19 तक हो है ना कोशन नमर 20 देके यह जो दो नुमेरिकल टाइप कोशन दे क्या कहता है कि 100 केवी एक 11.43 केवी खंबा है एक सीधे रास्ते पर जा रहा है जिसकी लंबाई एक किलोमेटर रखी गई है अब बागी जारगारी फाल तो अभी कहता है कि दो समीप वरती खंबों के बीच ही दूरी 50 मेटर है तो आवशक कुल आर्सेजी खंबों की अब देखें गाईस यह पहला खंबा आया अब यह अब ऐसी बागी के हमब हैंगे 100-200 सरी 100मीट़ 50, 100.5, 200, 200, 200, 200 के बाद किता हुँए 300, 353, 400, 454, 500, 500, 500, 600, 600, 500, 700, 700, 800, 800, 800, 900, 900, 800, 1000, 800, 100, 900, 100, 1000, 1,000 किलोमेटर है अब इसे काउंट कीजिए देखें क्रेक्ट आंसर 20 हैं तो इसका हो गया भी आप ऐसे ने वह यह एक हजार किलोमेटर एक हजार मीटर पचास तो बीस एक एक्स्टा एक यह खंबे की तो कोई दूरी थी नहीं यह तो स्टार्टिंग वाला खंबा था तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा 21 कई लोग मुझे प इस पाउर फेक्टर का एक फॉर्मिला ध्यान होगा क्लोवाट रेटंग अपन केव रेटंग अब देखिए पाउर पेक्टर कितना देर आहा इस ने कbelsो चलिए बाइस और नियुक्व करने के लिए अकला कोश्ण क्यों मुरुक्त ता किर्षी फीडिसेंट्रल जाने के लिए ठीक है इसको 415 वोल्ट 3-फेस की 11 के वी लाइन से कने करना है कितनी 11 के वी डिस्टिबुशन लाइन से कने करना है तो जिसका विदुद भार सेथिस के वी अब यानि कि यह सेकेंडर होगे यह प्राइमेरी होगे आपकी यदि मोटर को फुल लोड दक्षता 85% पावर हेक्टर पॉइंट तो प्राइमेरी करेंट किजिए अब देखिए 415 वोल्ट से 3-फेस की 11 के वी बे कने करने के लिए कह रही है तो प्राइमेरी करेंट कितनी होगे प्राइमेरी होगे 415 वोल्ट अब आप अगर सारी केलिमेश तरीक आप लोग क्या टेक करके हैं कमेंट करके जरूर रता हैं कोशन नंबर 24 देखेंगे अब यदि यूजित भार किलोवाट में पांच किलोवाट है और डाइवर्सिटी फेक्टर 1.6 से तो भविश्य हेतूं सो प्रतिशत अतिरेक्ट मांग को ध्यान में रखते हुए लिए जाने वाले विजद भार अब देखिए चाहे डाइवर्सिटी फेक्टर कुछ भी यो पांच किलोवाट है अब यह क्या कहता है काईस कि सो परसेंट अधिक्तम मांग पांच किलोवाट पे आपकार अगर आप इसे पांच किलोवाट को इसे बन फाइफ से अगला देखिए कोशन नमर 25 निम्द में से कौन सा एक ओवरेट विदो प्लाइन का अव्यब नहीं है देखिए आपके पास अब किसी जिस बच्ची ने इंग्लिश में पड़े वो गंफिस्ता पोल सो जीरो यह तो 305 में भी दें कंट्रोल सरकीट में पोल सो जीरो होते है यह पोल से खंबे वाला और यह जिरो है जिरो ही ठीके तो पोल सो जीरो तो कुछ होता है नहीं इवाई इनसूलेटर होता है चालक होता है खंबे होते हैं बट जिरो नहीं होता तो राइट आंसर होगे आपका आप्स्चन नमर B तो गया अगला कुशन देक है कि CT-PT को सब कोशन नमबर बी अगला देखें कोशन नमबर 27 किसी ग्राहक के विदुद भार मांग तता समय के मद्य संबंद को बदर्शित करने वाले करव को लोड करव कहते हैं माल लिया मागर यदि यह लोड करव घंटों में लिया जाए ठीक है यानि कि 24 घंटे 24 घंटे में लिया अगर मंधिली बेस पर ले जाता तो मंधिली शाल के ले जाएगा येद्य लोड करव को चाहिए अब प्रोटेक्शन यूज़ इन एच्टी साइड ऑफ पोल मांटे सबस्टेशन इस क्या कहलाती देखें इसकी एच्टी साइड पर प्रोटेक्शन करने के लिए इसमाल किया जाता है जब भी कोई फॉल्ट आए कोशन नमबर 29 का करेक्ट आंसर होगा अप्शन नमबर B चलिए अगला कोशन देखें यदि 11 मीटर मुचाई के स्टील खंबे का उसत व्यात इतना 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 अब ही कहता है कि ACSR कंड़क्टर जो आपको जरूरी है उसकी टोटल लंबाई कित इतनी मानी जा सकती है तो गाइस अब देखिए जब आप टोटल लंबाई को कल्कुलिट करेंगे तो करेक्ट आंसर आएगा आपका 3800 मीटर 3800 मीटर करेक्ट आंसर आना चाहिए अच्छा स्वरी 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 हमें के मीज विस्तार है 120 मीटर ठीक है वो सब भी मान लिए अपनने मगर सिर्फ लंबाई कितनी है टोटल एक क्लोमेटर दो परसंट जोल लेना है आपको अब अगर एप्रोक्सिमेट ले अपन देखें तो अब इसके बाद आपका अंसर देखिए मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ ए या भी दौनों में से कुछ भी हो सकता है आप लोग बताएंगे कमेंट करेंगे कि क्या होगा करेक्ट आंसर ठीक है देखिए कैसे मैं आपको बताता हूं गाइस रुखिए कोशन नमबर 30 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नमबर 30-60 ठीक है तो आपको समझ आगे होगा ठीक है कोई भी फालतू की बाते नहीं करेगा जिसको जो भी आंसर गदर लगता है कमेंट करके बताएंगे और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना वोले थैंक्यू वाइस मिलते अपनी नेक्स वीडियो में